विश्रु में विभिन्य देशों के बीच चल रहे तनाव कम नहीं हो रहे हैं और नए तनाव और सुरक्षा से जुड़ी चिंताएं बढ़ती जा रही हैं शेख हसीना के दोर तक तो चीजे ठीक थी लेकिन उन्हें हटाए जाने के बाद बांगलादेश की राजनिती और रणिती काफी हद तक बदल गई है और आने वाले समय में इसके और अधिक बदलने की संभावना है वहाँ का नया निजाम अपने हिसाब से रणितियां तै करेगा इससे उसके परोसियों पर असर पढ़ना भी सौभाविक है बांगलादेश के ठीक परोसी भारत और चीन है अब बांगलादेश के आगे के फैसलों से पता चलेगा कि उसका कौन सा फैसला किस परोसी देश के लिए अच्छा और किस के लिए खराब है इस बीच बांगलादेश ने पाकिस्तान से गोला बारूत का आयाद बढ़ा दिया है इससे वहाँ के सैनेगड़ बंदनों में बदलाव का संकेत मिलता है जो कि भारत के लिए चिंता की बात है एक रिपोर्ट के मताबिक बांगलादेश ने पाकिस्तान की ओर्डिनेस फैक्टरी पी ओ एफ से 40 टन RDX विजखोटक और 2900 हाई इंटेंसिटी वाले प्रोजेक्टाइल का ओडर दिया है ये पिछले साल के ओडर से काफी जादा ओडर है क्योंकि पिछले साल शेक हसीना के दौर में बांगलादेश ने पाकिस्तान को सिफ 12,000 राउंड गोला बारूद का ही ओडर दिया था डिफेंस इंपोर्ट में ये बढ़त बांगलादेश के सैनिगर्ट बंदनों और रणितिक हितों में संभावित बदलाव का संकेत माना जा रहा है जो भारत के लिए चिंता का विशह है भारत पाक समंदों को देखे तो पाकिस्तान से बांगलादेश का डिफेंस इंपोर्ट बढ़ना भारत के प्रभाव के लिए एक चनोती के रूप में देखा जा सकता है दूसरी तरब जब पाकिस्तान दक्षड एशिया में अपना प्रभाव बढ़ाने की कोशिश में लगा हो तब ये और बड़ी चुनोती है क्योंकि पाकिस्तान क्षित्रिय भू राजनीती यानि रिजनल जियो पॉलिटिक्स में खुद को एक प्रमुक खिलाडी के रूप में स्थापित करने में लगा है ऐसे में बांगला देश के साथ इसके बरते सैने संबंदों को क्षित्र में भारत के प्रभाव को संतुलित करने की व्यापक रणिती के हिस्से के रूप में देखा जा सकता है ये सब तब हो रहा है जब बांगला देश में अलग-अलग मुद्दों को लेकर पहले से ही भारत विरोधी भावना भड़की हुई है इसके अलाबा पहां वीजा आविदन से जुड़े एक मसले को लेकर भी दोनों देशों के बीच कूटनीतिक सम्मध में तनाव है भारत की बरती चिन्ताओं के बीच देश के रक्षामंतिर राजनास सिंग ने भारत की सेना से बांगला देश में तखता पलट और उसके बाद की घटनाओं का विशिलेशन करने के लिए कहा है जिससे साब पता चलता है कि भारत इन घटना क्रमों को गंभीरता से ले रहा है इस देश चे कहा था कि किसी भी सूरत में हमारी शांती भंग नहोने बाए हाला कि ये भी कहा जा रहा है कि बांगला देश के इंपोर्ट से यदि पाकिस्तान का डिफेस एक्सपोर्ट बहतर हो रहा है तो इसमें बुराई क्या है लेकिन ये मामला ऐसे देश से जुड़ा है जो हमेशा से भारत के खिलाफ ही रहा और काफी प्रयासों के बाद भी पाकिस्तान से भारत के संबन्द बहतर नहीं हो सके